तो स्टार्ट करते हैं, चलिए। चैप्टर का नाम क्या है हमारा? Contract account. Contract का मतलब है कि बिल्डिंगें, मकान, फ्लाईओवर, ब्रिज, इन सब चीज का जो काम करते हैं ना, कंस्ट्रक्शन का काम, बेसिकली जो कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं उससे रिलेटेड है हमारा कौन सा contract account. अब कंस्ट्रक्शन के काम की अगर मैं बात करूं तो यही हो सकता है, फ्लाईओवर बनाया जा सकता है, बिल्डिंग बनाया जा सकता है, या फिर हमारा क्या बनाया जा सकता है, कोई ब्रिज बनाया जा सकता है, यही सारी चीजें बनेगा, रोड बनाया जा सकता है कंस्ट्रक्शन में। अब हमें इस चैप्टर में एग्जामिनर बोलता है कि आप हमें निकाल के बताओ प्रॉफिट। एग्जामिनर बोलेगा आप निकाल के बताओ प्रॉफिट, मेन पॉइंट। इसके अलावा कुछ चीजें पूछ सकता है कि आप बैलेंस शीट भी बनाओ, ये दो बातें, ठीक है ना। तो इसके अंदर हमें जब प्रॉफिट निकालना होगा ना, तो सबसे पहले इसके कॉन्सेप्ट को समझना होगा कि ये काम कैसे होता है। यहां पे दो तरीके का व्यक्ति है, एक तो जिसने मान लेते हैं बिल्डिंग बनाने के लिए, जिसको बिल्डिंग अपना बनवाना है, या रोड जिसने बनवाना है, रोड जिसको बनवाना है वो गवर्नमेंट है, और जैसे बिल्डिंग बनवाना ऑनर है, तो एक वो है, और एक वो व्यक्ति है जो बिल्डिंग बनाएगा। दो लोगों का ही तो रिलेशन है यहाँ पे। एक वो व्यक्ति है यहाँ पे जो कि बिल्डिंग को बनाएगा, और एक वो व्यक्ति है जो कि बनवाएगा। जो बिल्डिंग को बनाएगा ना, उसे बोला जाएगा कॉन्ट्रैक्टर, उसे बोला जाएगा कॉन्ट्रैक्टर, ठीक है ना। और जो बिल्डिंग को बनवाएगा, जैसे मैंने बोला भाई मेरा बिल्डिंग तैयार करना है आपको, आप इसे बना दीजिए, तो उसे बोला जाएगा कॉन्ट्रैक्टी। कुछ पहले बेसिक बेसिक चीजें हम समझ लें, फिर हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे आराम से, ताकि कोई दिक्कत ना हो। तो यहां पे दो पार्टी इन्वॉल्व होगा, एक कौन होगा? कॉन्ट्रैक्टर। कॉन्ट्रैक्टर कौन है? जो बिल्डिंग बनाएगा। कॉन्ट्रैक्टी कौन है? जो बनवाएगा, ठीक है। अब गवर्नमेंट या फिर एग्जामिनर या इस चैप्टर में क्या बोला गया, आप क्या निकाल के दिखाओ। तो प्रॉफिट तो अल्टीमेटली जब उसको मकान पूरा बना के हैंडओवर कर दो तब पता चलेगा ना, है कि नहीं। अगर रोड बोला है तो रोड पूरा बना के दे दो, तब आपको प्रॉफिट जाके कहीं ना कहीं पता चलेगा। लेकिन अगर आपने कंस्ट्रक्शन अधूरा है तो आप एक्चुअल प्रॉफिट निकाल पाओगे क्या? और आपको पता है कंस्ट्रक्शन एक दो महीने में नहीं होते बड़े बड़े, कुछ ऐसे भी कंस्ट्रक्शन है जिसमें सालों लग जाता है। मेट्रो अभी तक बनी रहा है, 2000 में स्टार्ट हुआ था, 22 साल हो गए। लेकिन जो कॉन्ट्रैक्टर है ये अपना प्रॉफिट लॉस निकाल रहे हैं, टैक्स तो भर ही रहे होंगे ना, तो वो अपना प्रॉफिट किस तरीके से निकालेगा, किस बेसिस पे निकालेगा, उसके क्या सिस्टम होते हैं, वो चीज सिखाया जाएगा हमें इस चैप्टर के अंदर। बेसिकली बैलेंस शीट तो बहुत छोटा सा पार्ट है, तो बैलेंस शीट में चार पांच आइटम आएंगे, तो मैंने इसलिए लिख दिया है बस। तो एक तो हमें जो अकाउंट बनाना है जहां से प्रॉफिट निकलेगा, तो प्रॉफिट निकालने के लिए बोला जाता है कि आप बनाइए कौन सा account, contract account. Sir contract account जब हम बनाएंगे तो ऐसा भी पॉसिबल है यहां पे कि हम एक से ज्यादा contract account बनाना पड़े, एक साल से ज्यादा, क्योंकि अगर तीन साल का हुआ contract तो एग्जामिनर बोलेगा तीन साल में आपने काम कंप्लीट करा है तो तीनों साल का बनाओ, ठीक है ना। अब कॉन्ट्रैक्टर के अंदर कॉन्ट्रैक्टिंग, कॉन्ट्रैक्टर कौन है जो बनाएगा, कॉन्ट्रैक्टी जो बनवाएगा, इसके अंदर प्रॉफिट कहां से निकालेंगे, उसके लिए कौन सा अकाउंट प्रिपेयर करना है। अब प्रॉफिट निकालने का तो आपने बचपन से एक ही पॉइंट सीखा है कि जो आपके पास सेल्स हुआ और माइनस में आप क्या कर दो, इसमें से खर्चे, आपका क्या निकल जाता है अल्टीमेटली प्रॉफिट। यही सीखा है। तो जो स्टार्टिंग में सिखाया गया था आज भी वही सीखेंगे। हम क्या करेंगे, अकाउंट में खर्चे माइनस कर देंगे इनकम में से, और अगर प्रॉफिट जहां से निकाला जाता है तो अकाउंट बनाने का कुछ कुछ ऐसा फॉर्मेट रहता है, कोई बदलाव नहीं है। इधर सारे के सारे क्या लिख देंगे हम, और इधर सारे के सारे इनकम लिख देंगे, निकल जाएगा प्रॉफिट। बड़ा सिंपल सी बात है। लेकिन मुद्दे की बात है कि हमें कितना प्रॉफिट को मानना है। अब कॉन्ट्रैक्टर में कौन-कौन सी मेन बातें ऐसी हैं जो कि आपको समझना पड़ेगा जो होता है। सबसे मेजर खर्चा contract में बताओ क्या होता है? लेबर। लेबर ही तो होता है, मकान बनवाते हो तो लेबर को दिहाड़ी देनी पड़ती है डेली डेली। तो सबसे मेजर खर्चा क्या होता है? लेबर। लेबर के साथ मटेरियल नहीं होता क्या? मटेरियल भी होता है। क्या क्या होता है? लेबर, मटेरियल। क्या मशीनरी यूज होता है? बिल्कुल होता है। आपने देखा होगा कई बार रोड वगैरह बनता है तो बड़े बड़े रोलर, जेसीबी ये सब चलते हैं, तो वो किराए पे भी लेके आ सकते हैं और खरीदा हुआ भी हो सकता है, उस पर डेप्रीशिएशन भी लगेगा, ये भी रहेगा। और साथ के साथ देखा जाए तो काम कंप्लीट कभी भी पूरे साल में नहीं होता, तो एक वर्ड आता है वर्क इन प्रोग्रेस, ठीक है ना। वर्क इन प्रोग्रेस क्या होता है? आपने देखा होगा कई बार बोर्ड भी लगा देते हैं कार्य प्रगति पे है, वर्क इन प्रोग्रेस। तो वर्क इन प्रोग्रेस का मतलब क्या है? अभी काम कंप्लीट हमारा नहीं हुआ। तो सबसे बड़ी चीज work in progress. Work in progress के अंदर भी दो पार्ट है, अभी हम समझेंगे इसके अंदर। उसके बाद और क्या-क्या चीजें हो सकती है इसके अंदर, खर्चे की बात करें तो इसके साथ-साथ और जनरल एक्सपेंस भी हो सकता है, जैसे लेबर को चाय पानी का खर्चा दिया, ये भी खर्चा हो सकता है, इलेक्ट्रिसिटी बिल भी हो सकता है हमारा एक्सपेंस, वाटर बिल भी हो सकता है, यानी एनी काइंड ऑफ एक्सपेंस जो कि आपको पता है वो सारा का सारा खर्चा है जो यहां दिखाएंगे। लेकिन मेजर जो एक्सपेंस आपको देखने को मिलेगा वो कौन-कौन सा मिलेगा? लेबर और आपका मटीरियल। मटीरियल में क्या आएगा? सीमेंट वगैरह जो है आपका, ब्रिक्स वगैरह जो मेनली यूज होता है वो आ जाएगा इधर। अब इधर सेल्स की इनकम की हम बात करते हैं, तो इनकम की जब हम बात करें ना, तो जो पैसा हमें मिलेगा कुछ ना कुछ बेसिस पे तो मिलेगा ना। तो हमारा जितना काम कंप्लीट हो जाता है ना, तो अगर मैं बोलूं ना, अगर मैं contract लूं, अगर मेरे बस में हो कि कितना काम कंप्लीट हुआ, आप मालिक को बताओ पैसे मिल जाएगा, तो मैं तो एक दीवार भी खड़ी होगी मैं बोलूंगा मेरा काम पूरा हो गया, सारे पैसे दे दो आप। तो ऑनर क्या करता है, समझे बात मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं। तो अगर कॉन्ट्रैक्टर के हाथ में हो कि कितना काम कंप्लीट हुआ, वो बोले और मालिक पैसा दे दे, तो कॉन्ट्रैक्टर हमेशा क्या बोलेगा, मैंने सारा काम कर दिया, पैसे पूरे दे दो आप, एक काम धीरे धीरे होता रहेगा। लेकिन आप ध्यान रखना, जैसे ही आप कॉन्ट्रैक्टर को पैसा दोगे वो फिर आपके काम को टाल मटोल करने लगेगा और हो सकता है आपका मकान भी ना बने और वो चला भी जाए, आप कुछ कर भी नहीं सकते, क्योंकि पैसे देने से नहीं देते, पैसे बाकी रहते हैं, तब भी वो बहुत डिले करते हैं काम को। तो जनरली आपने क्या ऑब्जर्व किया होगा, अच्छा 10 लाख का ठेका है, यानी ठेकेदार का अकाउंट सिंपल वर्ड में, कितने का ठेका लिया जी, 10 लाख का ठेका लिया, ठीक है, 1 लाख रुपए आप काम स्टार्ट करो। काम स्टार्ट करा उसने, एक लेंटर डाला, लेंटर डालने के बाद बोले एक लेंटर डाल के अच्छा कितना हो गया, चलो ये लो 2 लाख रुपए लो, 10 लाख का, कितने 5 फ्लोर बनाने, ठीक है 2 लाख लो, एक लेंटर डाल दिया, फिर दूसरा डाल दिया, फिर एक 2 लाख रुपए और दे दिया, फिर तीसरा डाल दिया, फिर 3-4 लाख रुपए और दे दिया। इस तरीके से उसको पेमेंट किया जाता है। ऐसा नहीं कि contract हो गया पूरा मकान बनाने का, ये लो 10 लाख आप बना देना। तो ऐसे सिचुएशन में वो क्या हो सकता है, कॉन्ट्रैक्टर जा सकता है। तो कॉन्ट्रैक्टर के साथ एक ये भी समस्या रहता है कि सारे पैसे उसे कभी नहीं मिलते। कॉन्ट्रैक्टर का बेड डेट्स भी बहुत ज्यादा होता है, क्योंकि अगर 10-20 लाख रुपए का, 50 लाख का, अगर मैं तो स्मॉल अमाउंट बता रहा हूं, अगर 1 करोड़ रुपए का डील है आप, तो कहीं ना कहीं सामने वाला जो कॉन्ट्रैक्टी है वो बोलेगा यार इतना काम करवाया, थोड़े बहुत तो कुछ कंसेशन करो। तो 1 करोड़ में थोड़ा बहुत क्या, 4-5 हजार रुपए नहीं, वहां पे 1 करोड़ का मतलब कम से कम 1-1.5 लाख। तो 1-1.5 लाख भी क्या होता है, ह्यूज अमाउंट। तो वहां पे पैसे बोलते हैं चलो छोड़ो 1-1.5 लाख, तो वहां बेड डेट्स के भी चांसेस क्या रहते हैं, ज्यादा रहते हैं। तो ओवरऑल हम क्या सीख रहे हैं, contract account. contract account का पर्पस क्या है, प्रॉफिट निकालना। प्रॉफिट कैसे, इसके अंदर कौन कौन से पार्टीज होंगे जिसके नाम सुनने को मिलेगा, एक मिलेगा कॉन्ट्रैक्टर और एक मिलेगा कॉन्ट्रैक्टी। कॉन्ट्रैक्टर का अकाउंट contract account होता है, कॉन्ट्रैक्टी का भी एक अकाउंट बनाने को बोला जा सकता है। नंबर 3, कॉन्ट्रैक्टी का अकाउंट बनाइए, ये भी बोला जा सकता है। तो 3 ही अकाउंट आएंगे, इससे चौथा कोई भी नहीं आएगा। अभी तक मैंने खर्चे की बड़ी सारी बातें करी, अब बात कर लेते हैं इनकम की। इनकम क्या होगा इसका, सेल्स। लेकिन इसको तो पैसा इनकम निकाल ही नहीं पाएगा ना, कितना सेल्स, 10 लाख का ठेका लिया था, 2 लाख दिया, सेल 2 लाख है या 10 लाख है, पैसे मिले कहां, contract तो 10 का है।
तो जितना रिसीव होगा
तो यहां पे कोई सेल, यानी जितना काम तुमने कर लिया उसी को सेल मानो।
ठीक है ना। अगर हम दो लाख मानते हैं, पैसे रिसीव कर लिया, काम तो मैं चार लाख का करके बैठा हूं, तो मैं सेल कितना चार लाख मानू ना अपना। contract दस लाख का था, काम मैंने दो लाख का किया, क्या सेल मान लेंगे? रेवेन्यू रिकॉग्नाइजेशन क्या कहता है हमें एस नाइन यही बताता है कि जितना पार्ट आपने डिलीवर्ड कर दिया है उसी को सेल के अंदर, इनकम के अंदर कंसीडर किया जाएगा। तो इनकम कैसे कंसीडर होता है उसके अंदर देखते हैं। तो मेनली होता है हमारा, क्योंकि मान के चलो जितने भी क्वेश्चंस होंगे, प्रैक्टिकल क्वेश्चन कुछ भी हो, तो दो फेसेस में होंगे। एक तो या तो आपने पूरा काम कंप्लीट कर दिया होगा, अगर आपने पूरा काम डन कर दिया है तो contract प्राइस आपका सेल है। दस लाख का contract लिया पांच मंजिल बनाने का, पांचों मंजिल आपने बना दिए तो सेल कितनी है? दस लाख रुपए। लेकिन आपने तीन मंजिल बनाए हैं तो तीन मंजिल के बराबर का, यानी बात करते हैं work in, work in progress, work in progress. अब वर्क इन प्रोग्रेस की अगर मैं बात करूं तो वर्क इन प्रोग्रेस ना क्या होता है, अब कितना काम हमारा कंप्लीट हुआ ये कॉन्ट्रैक्टर बताएगा या कोई और? कोई और बताएगा ना, कॉन्ट्रैक्टर तो बता नहीं सकता। जो दूसरा व्यक्ति जो किसी कंस्ट्रक्शन के काम को कंप्लीट करता है ना, तो उसके अंदर एक व्यक्ति होता है जिसके अंदर स्पेशली टैलेंट होता है, जिसे इंजीनियर भी बोल देते हैं और आर्किटेक्चर भी बोलते हैं। नाम सुना है कभी आपने? इसका स्पेशली कोर्स भी होता है, आर्किटेक्चर का कोर्स। आर्किटेक्चर बताता है कि आपका काम इतने परसेंट कंप्लीट हो गया, इतना अच्छा है, इतना बेकार है। अब आर्किटेक्चर की बात करूं, मान लेते हैं मेरे पास पूरा साल है, ये मेरा साल है। अब एक आर्किटेक्चर बहुत सारे जगह काम करता है। अब ये स्टार्ट हुआ मेरा अप्रैल से और खत्म कब हुआ? मार्च में। यही रहेगा ना, स्टार्ट हुआ अप्रैल में और खत्म कहां हुआ? मार्च में। अब आर्किटेक्चर को किसने? कॉन्ट्रैक्टी ने फोन किया। कॉन्ट्रैक्टी ने फोन किया कि भाई तुम मेरे पास भी एक बार चेक कर दो, ठेकेदार को पैसे देने हैं। वो आएगा चेक करने के लिए, तो हमेशा मार्च में नहीं आ सकता, हो सकता है वो फेब में आया हो, क्योंकि अपना शेड्यूल देखेगा, बोलेगा यार मार्च में तो दूसरे क्लाइंट पे जाना है, दो फेब को दूसरे क्लाइंट, चौथे क्लाइंट, उसका बड़े सारे क्लाइंट है। किसके पास? आर्किटेक्चर के पास। वो मेरे पास कब आया? फेब में आया, फेब में काम चेक करके गया। मार्च में बुलाऊंगा, क्या पता उसके पास कोई और अपॉइंटमेंट हो मार्च में, पॉसिबिलिटी है ना ऐसा। मान लो आप आर्किटेक्चर हो और आपके पास बहुत सारे काम आते हैं, आप हर किसी का बताते हो कंफर्म करके कि इतने परसेंट काम हो गया, इतने परसेंट नहीं हुआ, तो आपने देखा कि जी फेब में आ सकता हूं, फेब में बता दूंगा। तो फेब में आए और आपने यहां से यहां तक का काम बता दिया, सर इतना काम क्या हो चुका है, डन। क्या अब वो फेब के बाद चला गया तो मैं मकान बनाना रोक दूं या चलता रहेगा? तो इसके बाद जो ये वाला पोर्शन काम है, ये काम डन मैं करूंगा तो, लेकिन जो आर्किटेक्चर है उसने इसको वेरीफाई नहीं किया है। तो यहां पे दो काम हो गए, यहां पे तो एक वेरीफाइड वर्क, एक अनवेरीफाइड। तो जो वेरीफाइड वर्क करके जाता है ना, इसे बोलेंगे वर्क सर्टिफाइड, इसे क्या बोलेंगे? और जो नहीं करके गया वर्क नॉट सर्टिफाइड। समझे? सेल तो यही है मेरा। और मैंने 20 लाख 10 लाख रुपए का contract लिया, contract आर्किटेक्चर आया, बोला जी 40% काम कर दिया जी इसने, तो कब बोल के गया फैब में, तो 40% 10 लाख का कितना, 4 लाख। एक तो ये सेल है, काम कर दिया। उसके बाद थोड़े टाइम के लिए मुझे दे दिया जाता है कि आप बता दो कितना काम आपने और एक्स्ट्रा किया। मैंने बोला अब 10 लाख में से 40% बोल के गए हैं तो 4 लाख का तो हो ही गया, 50-60 हजार का और काम कराया मैंने, वो बुलवा लो और चेक करवा लो। तो कॉन्ट्रैक्टी बोलता है कोई बात नहीं, तुमने बोल दिया ना 50-60 हजार रुपए, तो हम कंसीडर कर लेते हैं ये क्या है, वर्क नॉट सर्टिफाइड। वो कितने का मान लिया 50 का, और वर्क सर्टिफाइड मैंने बोला 10 लाख का 40%, तो कितने का हो गया, तो मेरा सेल कितना होगा, 4.5 लाख। समझ में आ रहे हो? तो यानी यहाँ पे जो मैं अकाउंट बनाऊँगा, सेल की बात करूँ तो यहाँ पे आएगा वर्क इन प्रोग्रेस। और वर्क इन प्रोग्रेस कितने तरीके का होता है, काम जो चल रहा होता है दो प्रकार के होते हैं। एक वो वाला काम होता है जिस काम को आर्किटेक्चर ने सर्टिफाइड कर दिया है, उसे क्या बोलेंगे हम, वर्क सर्टिफाइड। एक वो वाला काम होता है जिसे आर्किटेक्चर ने सर्टिफाइड नहीं किया है, इसे बोलेंगे वर्क नॉट सर्टिफाइड। यही हमारा क्या माना जाएगा, सेल्स। ठीक है ना, यही क्या माना जाएगा। तो अब देखो मैं एक फॉर्मेट बनाऊँगा, फॉर्मेट बनाने के बाद और भी कुछ हमें देखना है, तो मेरे हिसाब से टेंटेटिव आपको आइडिया लग गया होगा कि हमें जो प्रॉफिट निकालना है कैसे निकालना है। सिंपल मैं स्टार्टिंग से बोल रहा हूं, इधर सारे खर्चे लिखेंगे, है ना, और इधर इनकम लिखेंगे। इनकम में ज्यादा कुछ तो होगा नहीं, इनकम में मेनली क्या होगा, वर्क इन प्रोग्रेस, और इसके अंदर भी दो टाइप होंगे, वर्क सर्टिफाइड और वर्क अनसर्टिफाइड। बेसिकली आपने निकालना नहीं है, क्वेश्चन निकाल के अमाउंट भी देगा, बस लिखना है। लेकिन कुछ बच्चे पूछ लेते हैं सर वर्क सर्टिफाइड होता क्या है, वर्क अनसर्टिफाइड होता क्या है, तो इसलिए मैंने आपको यहां पे बता दिया। क्लियर? तो अब मैं फॉर्मेट बना देता हूं फटाफट। इसमें से वर्ड क्या क्या है, एक तो कॉन्ट्रैक्टर, वैसे लिखने की जरूरत नहीं, इतने सारे क्वेश्चन करेंगे तो याद हो जाएगा। एक वर्ड आएगा क्वेश्चन में क्या, कॉन्ट्रैक्टी, और वर्ड आएगा work certified, work not certified आएगा आप में, तो ये सारे पॉइंट्स आएगा, तो लिखने की जरूरत है नहीं, मैं फॉर्मेट बनाऊँगा उसके अंदर ये सारे वर्ड यूज करूँगा मैं। ठीक है, तो फटाफट से देखते हैं कि contract, पहले हम बैलेंस शीट वगैरह लास्ट में देखेंगे, लास्ट में मतलब धीरे धीरे। अभी जो मैं यहां पे करने वाला हूं सिर्फ और सिर्फ मैं contract का अकाउंट बनाऊँगा। contract का सिर्फ मैं अकाउंट यहां बनाने जा रहा हूं, और बहुत ज्यादा खर्चे भी नहीं होंगे जैसे पी एंड एल और बैलेंस शीट हुआ करता था। तो cost का पेपर आपका होता सिंपल है लेकिन सारा लॉजिकल रहता है। यहां वही सेम अमाउंट पर्टिकुलर जो लिखते आए थे वही। इधर डेबिट लिखना चाहते हो लिखो, क्रेडिट लिखना चाहते हो लिखो, अदरवाइज नो नीड, क्योंकि cost accounting में हमारा रूल ऑफ डेबिट क्रेडिट नहीं चलता बेसिकली, ठीक है ना। सबसे पहले मैं यहां लिखूंगा टू मटेरियल। क्या मुझे समझाना है ये पता है? सीमेंट हो सकता है, ब्रिक्स हो सकते हैं, या आयरन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है यहाँ पे। मटेरियल के बाद हमारा यहाँ पे आएगा लेबर। लेबर का मतलब जो वेजेस होता है ना, कॉस्टिंग में वेजेस को हम वेजेस ना बोल के उसको लेबर के नाम से बोलते हैं, ठीक है ना। वेजेस बोले तब भी यही लिखना है। लेबर, लेबर के अंदर आपका आउटस्टैंडिंग भी याद है, हो सकता है, तो अगर आउटस्टैंडिंग हुआ तो प्लस हो जाएगा और प्रीपेड हुआ तो माइनस हो जाएगा, है कि नहीं। तो ये मैं पूरा फॉर्मेट लेके चल रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं होगी आप लोगों को। माइनस और बाकी होगा नहीं, लेकिन मैं फिर भी सारी बातें लिखूंगा। लेबर के बाद क्या हो सकता है हमारा? लेबर के बाद हो सकता है हमारा खर्चे, और खर्चे को बड़े प्यार से बुलाते हैं कॉस्टिंग में ओवरहेड। खर्चों को क्या बोलेंगे हम? ओवरहेड। तो यहां पे ओवरहेड भी होगा, तो ओवरहेड का मतलब खर्चा, इसको क्या बोलेंगे? एक्सपेंस को ओवरहेड हो सकता है। अब डेप्रीशिएशन भी हो सकता है। अब मैं, मुझे एक बात बताना, अगर मैं मशीनरी यहां लिख दूं, जैसे मैं आपके सामने एक अकाउंट बना देता हूं, सपोज करो डेप्रीशिएशन मुझे इधर दिखाना है, मैंने लिखा एक लाख का मशीनरी और इधर लिखा नब्बे हजार रुपए का मशीनरी, एक लाख का और इधर नब्बे का। तो अल्टीमेटली जो भी अकाउंट है, अकाउंट की बात नहीं कर रहा, इस अकाउंट के अंदर कितना अमाउंट आया है? दस हजार। किधर आया? डेबिट साइड आया। तो नब्बे से नब्बे कैंसिल करो ना, तो बचा किधर? डेबिट साइड ही तो बचा। कितना बचा? दस हजार। तो दस हजार क्या है? डेप्रीशिएशन। नहीं समझे बात मेरे हिसाब से। देखो नब्बे इधर भी है, मान के चलो एक इधर भी है, तो नब्बे नब्बे डेबिट क्रेडिट से कैंसिल हो गया ना नब्बे, तो अल्टीमेटली डेबिट कितना कर पाए एक्स्ट्रा? दस हजार। और डेप्रीशिएशन हमारा डेबिट ही होता है दस हजार। तो यहां पे डेप्रीशिएशन दिखाने का बोलते हैं स्टाइल अलग है। हम डेप्रीशिएशन नहीं दिखाएंगे, यहां पे एसेट्स का वैल्यू दिखाएंगे और इधर एसेट्स का क्लोजिंग वैल्यू दिखाएंगे after depreciation minus, depreciation minus करने के बाद, तो ऑटोमेटिक डेप अकाउंट के अंदर रिफ्लेक्ट हो जाएगा। तो यहां पे क्या दिखाऊंगा? टू मशीनरी। सर यहां मशीनरी दिखाएंगे तो इसके बाय साइड में दिखाएंगे क्या? क्लोजिंग, क्लोजिंग मशीनरीज।
इसके बाय साइड में क्या दिखा देंगे? क्लोजिंग। कोई डाउट? इन दोनों को दिखाने का पर्पस क्या है पता चल रहा है? क्या पर्पस है? डेप को रिफ्लेक्ट करना। समझ में आई बात आपको? चलिए मशीनरी यानी डेप्रिसिएशन भी हो गया। और क्या हो सकता है? जनरल एक्सपेंस होगा, मैं लिख दूंगा, कुछ ऐसे वैसे खर्चे हुए जो कि दे रखा होगा, लिख दिया। अब सेल की बात करते हैं तो सेल्स मेजरली होगा हमारा कि अगर मैं डब्ल्यू आई पी लिख तो समझ जाओगे, पूरा जगह नहीं है तो मैं इसलिए डब्ल्यू आई पी लिख देता हूं, ठीक है ना। इसके अंदर हो सकता है क्या, वर्क सर्टिफाइड डब्ल्यू सी कर रहा हूं, समझ जाओगे या पूरा लिख दूं? और वर्क एग्जाम में पूरा लिखना है आपने, एग्जाम में पूरा लिखना है, वो नहीं समझेंगे, ठीक है ना। तो एग्जाम में पूरा लिखना आप। तो यहां पे दोनों इनसाइड लिख के टोटल करके बाहर लिख दिया। एक्चुअल में देखा जाए तो what is the work in progress, it is a part of sales. ये क्या है, एक तरीके से सेल्स ही है। अब और क्या बाय साइड में आ सकता है, मान लो मटेरियल खरीदा हमने बहुत सारा, इसमें से कुछ मटेरियल डिफेक्टेड हो गया, और कंस्ट्रक्शन के काम में ना अक्सर देखा जाता है जब आप मटेरियल लेने जाओगे ना तो इतने मटेरियल चाहिए, ये मटेरियल चाहिए, फिर आप वहां कंफ्यूज हो गए कि एक बोरी सीमेंट लगेगा, दो बोरी, तो वो सामने वाला ना जो दुकानदार है खुद ही बोल देगा आप ले जाओ, जितना बचे वापसी दे जाना। तो रिटर्न बहुत होता है इसके अंदर। तो यहां पे अगर रिटर्न हुआ कोई मटेरियल तो किधर आएगा, बाय मटेरियल रिटर्न, है ना। अब ऐसा भी होता बच गया, हमें रिटर्न ही नहीं करना, साल के बाद तो काम स्टार्ट करेंगे, तो मटेरियल का क्लोजिंग बैलेंस, समझे बात। और एबनॉर्मल नॉर्मल लॉस भी होता है, मैं इसे यहां पुट करके कंफ्यूज नहीं करना चाहता, यहां लिख ही नहीं रहा मैं अभी, ठीक है ना। तो यहां तक कोई दिक्कत, सिंपल सी बात है। तो इसमें देखो बस आपने कुछ कॉन्सेप्ट समझा, और ये सारी बातें आपको अगर मैं बिना लिखे भी पूछता ना तो आप बता देते सर इसको इधर लिखिए और इसको इधर लिखिए, ये डेबिट होगा और ये क्रेडिट होगा। अब यहां से जो भी प्रॉफिट आएगा ना उसे हम प्रॉफिट ना बोल के हम उसे बोलेंगे सरप्लस। इधर जो भी आएगा वो क्या होगा, सरप्लस होगा, उसे क्या बोलेंगे, सरप्लस। कॉन्ट्रैक्टर जो होता है ना वो हमेशा चाहता यह है कि जितना मैंने काम किया उतना पैसा दे दे मुझे, लेकिन कॉन्ट्रैक्टी ये चाहता है कि जितना उसने काम किया हम उसे उतना भी ना दे, कुछ पैसे उसमें से भी रोक ले। जैसे काम मान लेते हैं कि छह लाख रुपए का हो गया है, दस लाख का contract है, छह का हो गया। मैंने पूछा हाँ भाई कॉन्ट्रैक्टर कितने का काम हो गया, उसने बोला जी छह का हो गया, पांच लाख रुपए लो बाद में बाकी देंगे। अब कॉन्ट्रैक्टर भी कुछ नहीं बोल सकता, काम आगे करना है, ठीक है पांच लाख तो आए, लेबर वेबर को पेमेंट करा। तो आपका जो ये प्रॉफिट है वो तो है छह लाख के हिसाब से, कल के दिन लड़ाई झगड़ा हो गया तो contract से मिलेंगे पैसे? आप छह लाख पे गवर्नमेंट को टैक्स दे दोगे, ऐसे फंस गए आप। तो हमेशा बोला जाता है आपको जो प्रॉफिट मानना है ना वो प्रपोर्शनेट बेसिस पे मानना है, जितना पैसा मिला है उसी बेसिस पे। समझ रहे हो बात को? तो मैं आपसे सिंपल सा क्वेश्चन पूछूँगा, अभी फॉर्मूला भी बन जाएगा, फॉर्मेट भी बन जाएगा, सब बन जाएगा। आपका कितना प्रॉफिट इनकम टैक्स देना चाहिए? मान लेते हैं कि मुझे मिला कितना, मेरा contract कितने का डन हुआ, छह लाख का, यानी वर्क सर्टिफाइड लिख दिया, ठीक है, डन छह लाख। और कैश मुझे मिला कितने का, पाँच लाख का, और मतलब छह में से पाँच ही मिला। और मेरा जो है ना, मेरा नेट प्रॉफिट आ रहा है एक लाख का, नेट प्रॉफिट यानी सरप्लस आ रहा है एक लाख का, यहाँ वाला सरप्लस। तो आप मुझे बताइए कि ये जो एक लाख आया है ये अकॉर्डिंग टू फाइव लाख आया है या सिक्स लाख आया होगा? ठीक है, तो इसका मतलब ये सारा का सारा एक लाख रुपए मेरा मुनाफा हो ऐसा जरूरी नहीं है। इसको प्रपोर्शनेटली बांटा जाए तो इसको प्रपोर्शनेटली कैसे बांटोगे आप? सिक्स फाइव के रेशियो में कर दोगे इसको तो, यानी आप मल्टीप्लाई बाय करोगे फाइव और डिवाइडेड बाय करोगे सिक्स, कि आपने एक लाख रुपए भले ही कमाया छह लाख पे, लेकिन मिला किस पे? पाँच। तो इससे एक प्रपोर्शनेट निकल के आएगा। जैसे कि मैं अगर निकालूं यहाँ पे प्रपोर्शनेट क्या निकल के आता है, तो यहाँ पे एक लाख डिवाइडेड बाय छह इंटू में पाँच, तो कुछ तिरासी हजार रुपए आ गया, तिरासी तीन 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 इस तरीके से आ गया। तो ये प्रॉफिट है जो कि मेरा डूबा नहीं है, इसके ऊपर अगर मैं सरकार को टैक्स दे दूं ना तो चलेगा, क्योंकि इतना तो मैंने एक्चुअल कमाया है। तो अब मुद्दे की बात आती है, हमें जो प्रॉफिट निकालना है पता है कौन सा निकालना है। मैं टैक्स टैक्स बोल रहा हूं, लेकिन यहां टैक्स का इतना बड़ा रोल है नहीं, सिर्फ आपको समझाने के लिए बोल रहा हूं मैं। तो मुद्दे की बात है, इस प्रॉफिट को तो प्रॉफिट मानना ही नहीं है। तो इस प्रॉफिट को मैं ऐसा प्रॉफिट बोलूँगा जो सच्चा प्रॉफिट तो है नहीं, ये प्रॉफिट सच्चा प्रॉफिट तो है नहीं, तो उसको बोला जाता है जो ऐसा प्रॉफिट जो कि लग रहा है कि है भी और नहीं भी, उसको बोलते हैं नोशनल प्रॉफिट। कौन सा प्रॉफिट बोलेंगे? Notional profit. अब इस प्रॉफिट के दो हिस्से करेंगे, एक जो हमारा है और एक जो नहीं हो सकता। जो नहीं हो सकता वो फिर चला जाएगा वर्क इन प्रोग्रेस रिजर्व में। किसमें चला जाएगा? और जो हमारा है वो चला जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस। और प्रॉफिट एंड लॉस यहाँ पे वर्ड इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन प्रॉफिट एंड लॉस नहीं करेंगे हम, हम करेंगे costing profit and loss. Subject कौन सा है? कॉस्टिंग। तो इसलिए प्रॉफिट एंड लॉस को कभी भी बोलना तो हमेशा बोलना कॉस्टिंग प्रॉफिट एंड लॉस। यानी इसको हमें बाइफिकेशन करना है, तो इसलिए हम इसको पता है कहाँ लिखेंगे, बाय साइड में, बाय सरप्लस सरप्लस लिखा, अब इसको दो टुकड़ों में बांटना है। एक पार्ट चला जाएगा कहां पे, costing profit and loss CPL में। जैसे मेरे वाले एग्जांपल के अंदर 83333 ये था, बाकी कितने बच गए थे, 166664 बच जाएगा हमारा, जो भी बच जाएगा हमारा। तो एक ये वाला हिस्सा तो मेरा प्रॉफिट में चला जाएगा और बाकी का जो हिस्सा बच गया है वो कहां चले जाएगा, work in progress reserve. Reserve का मतलब हम ये मान रहे हैं, रिजर्व का मतलब क्या होता है, प्रॉफिट को हम मान नहीं रहे, प्रॉफिट को उसको बचा रहे हैं। तो एक तरीके से यहां पे ये रहेगा और ये दोनों साइड हमारा क्या हो जाएगा, टोटल बराबर ही रहेगा, क्योंकि इसी को तो बांटा है हमने। पहले यहां तक देखिए कोई दिक्कत। अब मुद्दे की बात होती है सर, इसको जो हम सीपीएल में डाल रहे हैं वो कैसे डालेंगे। हो सकता है वर्क 10% कंप्लीट हो, हो सकता है वर्क 90% कंप्लीट हो, हो सकता है वर्क 60% कंप्लीट हो। तो एक मेथड बनाया हुआ है, इसको जो गवर्न करता है ना वो ए एस सेवन गवर्न करता है, A S accounting standard 7। Accounting standard 7 contract का है बेसिकली। वो बताता है कि प्रॉफिट को कितना हिस्सा प्रॉफिट मानना चाहिए। एक फॉर्मूला बेस उन्होंने तैयार किया हुआ है। उन्होंने डिसाइड किया है कि हम प्रॉफिट को कितना पार्ट प्रॉफिट में मानेंगे, कुछ क्राइटेरिया रखते हैं, आप काम कितना कंप्लीट करते हो। तो पहला पॉइंट ए एस सेवन में लिखा कि अगर आपका वर्क डन हो जाए लेस देन हो 25%, कितना डन हो, मकान बनाना था आपने नींव नींव डाल दी है, तो यहां पे मानना जाता है कि अगर नींव डाल दिया है तो अभी तो स्टार्टिंग है, आपका contract छूट भी सकता है, आपका कोई प्रॉफिट नहीं होगा। तो अगर आपका वर्क डन कितना होता है लेस देन कितने परसेंट, 25%, और 25% को मैं क्या बोल सकता हूं, एक बटे पांच चार चार। तो इस सिचुएशन में आपको सीपीएल मानना है जीरो। अब मुद्दे की बात यहां पे आती है कि सर सीपीएल जीरो मान लेंगे, लेकिन हमें कैसे पता चले कि वर्क 25% डन हो गया है। अब मान लो contract मेरा 10 लाख का है, contract कितने का है, आर्किटेक्चर आया उसने बोला 2 लाख का काम डन कर दिया, बताओ कितने परसेंट काम कर दिया,
बीस
20%, कितना कर दिया, 20। तो यानी अगर मुझे निकालना है वर्क डन वर्क डन निकालना है तो वर्क डन के केस में क्या होगा, लिखा जाएगा आपका work certified divided by contract price into में हंड्रेड, contract प्राइस इनटू में हंड्रेड। सीपी का मतलब contract प्राइस है, ठीक है ना। contract प्राइस जैसे मैंने बोला मैंने ठेका लिया दस लाख का, तो मैं नीचे रखूँगा दस लाख, समझिएगा बात को। और आर्किटेक्चर आता है बोलता है चार लाख का कंप्लीट कर दिया, तो ऊपर रखूँगा मैं सर्टिफाइड कितने का, चार लाख का, गुना में सौ करोगे तो बताओ क्या निकल के आएगा,
चालीस परसेंट।
चालीस से निकलेगा ना, तो चालीस परसेंट हमारा क्या हो गया वर्क डन, ठीक है। वर्क कंप्लीटेड बोल लो, वर्क डन बोल लो। ये तो है पच्चीस परसेंट से कम काम हुआ तो आप डालोगे कितना, जीरो, लेकिन हो, हो सकता है पच्चीस से ज्यादा भी, तब क्या होगा। रूल नंबर टू इन्होंने बताया, बताया कि अगर आपका वर्क डन हो पच्चीस परसेंट से ज्यादा लेकिन लेस देन फिफ्टी परसेंट, समझ में आ जाएगा, मैं बोल भी रहा हूं वैसे तो समझ में आ जाना चाहिए। पच्चीस परसेंट से ज्यादा पचास से कम, तो बोला गया कि आपको प्रॉफिट जो मानना है सीपीएल में वो मानना है एक बटा तीन किसका, इनटू में सरप्लस इनटू में cash receive divided by work certified. मैंने शॉर्ट फॉर्म यूज किया है, मैं रिपीट कर देता हूं। सीपीएल क्या है हमारा, जो हमारा यहां पे आएगा कॉस्टिंग पी एंड एल, ठीक है। क्या मानेंगे one by three, one by three कहां से आया, क्वेश्चन फॉर्मूले में गिवन है, इसमें कोई डिस्कस करने वाली चीज ही नहीं है। वन बाई थ्री सरप्लस कहां, कौन से सरप्लस की बात हो रही है, ये वाला या ये वाला, इनटू में कैश रिसीव डिवाइडेड बाय, मैंने बोला था ना एक रेशियो में होगा, वहां पे रखा था आपको याद होगा पांच लाख डिवाइडेड बाय छह लाख, तो वही हो गया ना cash receive divided by work certified. कोई दिक्कत यहां तक, कोई परेशानी, क्लियर है? तो यहां पे ये सीपीएल मानोगे। अगेन मैं बोलूं वर्क डन कैसे निकालोगे, ये रहा ना वर्क डन निकालने का तरीका, मैंने पहले ही लिख दिया इसलिए। ईच एंड एवरीथिंग आपको क्वेश्चन में गिवन होगा या कोई क्लू देगा निकालने के लिए, ठीक है ना। तो हम जैसे जैसे करेंगे देखते जाएँगे। तीसरा पॉइंट, क्या पचास परसेंट ही काम कंप्लीट होगा? नहीं, इससे भी ज्यादा हो सकता है। वर्क डन फिफ्टी परसेंट, अच्छा यहां पे ना मैंने लेस देन फिफ्टी परसेंट लिखा है, ग्रेटर देन और इक्वल टू भी होगा, मैं यहां पे लगा देता हूं क्योंकि लेस देन ट्वेंटी फाइव तो यहां आ गया, यहां पच्चीस लेकिन पचास से कम, यहां पे पचास या फिर 75 परसेंट। इसने 50 और 75, यानी देखो 25 25 का गैप लेके चल रहे हैं वो, 25 50 75। तो यहाँ पे होगा तो उसने बोला ऐसे केस में सीपीएल लेंगे हम टू बाय थ्री इंटू में, इंटू में कैश रिसीव डिवाइडेड बाय ये लेंगे ऐसे से, कोई दिक्कत बताइए। अब मुद्दे की बात, कैश रिसीव वर्क सर्टिफाइड ऊपर से चला रहा है, सरप्लस कौन सा लेना है पता है ना, और टू बाई थ्री फॉर्मूले का पार्ट है ये, वो अपना जो भी अपना एक पैरामीटर डिसाइड किया है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सेवन ने, उसके अकॉर्डिंग है। अब 25 पे भी समझ में आ गया, 75 पे भी आ गया। अगर मान लो 46 परसेंट होगा तो बताओ किसके हिसाब से करेंगे, वन या टू या थ्री? टू के हिसाब से 46 तो यहां आएगा ना,
अच्छा फोर्टी सिक्स।
ठीक है। अब अगला है फोर्थ पॉइंट। अब क्या बचा, अब बचा 75 से 100, 90, 80 जो भी हो। तो अगर आपका वर्क डन होता है
Seventy five to hundred.
75 प्रतिशत के बराबर, इससे ज्यादा लेस देन 100, लेस देन क्या, ग्रेटर देन जितने भी लिख दो 100 ही होगा, ठीक है, मैं 100 ले लेता हूं।
बराबर ही आ गया।
यानी सिंपल बात बोलूं, 75 परसेंट से ज्यादा जितना भी डन होगा, वहां पे कहा गया कि आपको, आपको जो अपना वर्क है ना वो मानना पड़ेगा किस तरीके से, देखो क्योंकि यहां पे 75 परसेंट के बाद ना ऑलमोस्ट काम क्या हो जाता है, डन। 75 परसेंट के बाद वर्क ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट डन हो जाता है, है ना, क्योंकि 25 परसेंट थोड़ा सा ही काम रहा है। तो यहां पे बोला गया आपको सीपीएल मानना है, कोई one by three, two by three मत मानो इसको, आप मानो सरप्लस इंटू में cash receive divided by work certified की जगह पे आप करो contract प्राइस, क्योंकि वर्क सर्टिफाइड 25 परसेंट मतलब कि ऑलमोस्ट कंप्लीट है। मान लेते हैं आपने 90 परसेंट काम कर दिया तो 10 परसेंट के लिए थोड़ी ना आपका कुछ डूब सकता है, वो भी कर ही दोगे आप, फाइनलाइज कर दोगे। तो बोला गया डिवाइड किसमें करना आप, contract, कैश प्राइस नहीं, मैं लिख देता हूं cash receive divided by contract price, contract price इस केस के अंदर। और ये बेसिकली जो मैं कर रहा हूं ना, ये जो हम प्रॉफिट कवर कर रहे हैं ना यहां पे, ये प्रॉफिट कर रहे हैं रैशनल बेसिस पे, प्रपोर्शनेट बेसिस पे, कैश बेसिस पे।
ठीक है ना? हमने फ़र्स्ट पार्ट कैश बेसिस वाला, और बेसिकली इसी पे क्वेश्चन आएगा। तो यानी आपको सबसे पहले ये निकालना है, सरप्लस निकालना है। सरप्लस निकाल के इधर रखना है। जैसे सरप्लस इधर निकालोगे तो आपको चेक करना है वर्क कितना डन हुआ है। वर्क डन हुआ है तो उसके अकॉर्डिंग आप चेक करोगे कितने परसेंट पार्ट यहाँ रखे और कितने पार्ट रिजर्व में जाएगा। अब एक बात बताना, अगर मैंने बोला कि मेरा जो है contract प्राइस 90 परसेंट काम डन हो गया है, 90 परसेंट क्या हो चुका है, मेरा वर्क डन हो चुका है। अब क्वेश्चन में वर्क सर्टिफाइड और वर्क नॉट सर्टिफाइड अगर नहीं देता तो आप यहाँ पे क्या ले लोगे, सीधा contract प्राइस ले लोगे, क्योंकि सारा काम डन हो ही चुका है, वही मेरे लिए सेल माना जाएगा। समझे बात आप, यहाँ तक क्लियर है? तो हमने एक देखा सिंपल सा contract account. Contract account के अंदर ये सारे यहाँ से यहाँ तक खर्चे हैं, इसको दो पार्ट में मैंने डिस्ट्रीब्यूट किया है। एक पार्ट यहाँ तक सरप्लस निकालने के लिए, उसके बाद दूसरा पार्ट हमने यूज किया है उस प्रॉफिट को प्रपोर्शनेटली बांटने के लिए। किस बेसिस पे? कैश बेसिस पे। ये किस बेसिस पे काम कर रहे हैं अभी? कैश बेसिस। एक्रूअल बेसिस पे अभी काम नहीं स्टार्ट हुआ, एक्रूअल वाला जो करेंगे तब हम देखेंगे, ये कैश बेसिस का है। तो ये समझ में आया आपको ये तीनों पॉइंट, कब कब क्या लगाना है। तो आप फटाफट से नोट करिए, फिर हम आगे जैसा भी होता है इससे रिलेटेड क्वेश्चन को देखेंगे।